हलो दोस्तों आपने कही न कही तो निमू का बगीचा देखाई होगा जिसमें आपने एक बात नोटिस की होगी कि किसी बगीचे में निमू की संक्या बहुत ज्यादा होती है और किसी बगीचे में निमू की संक्या बहुत कम होती है उसके बहुत से कारण होते हैं जिसके बार कि मार्केट में डिमांड जादा होती है और इससे रिलेटर कुछ अन्य बाते तो चलो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते इस वीडियो को यदि आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए ग्रियाबो को उल्डेटेस वीडियो के नो आराष्टे से हूँ बाकी मैं 15-17 साल ते फिलाल कसरावधी खरगों डिश्टिक में कसराव तेसी ले वह रहता हूँ थोड़ा यह निमो के बारे मटा दीजे जो आप क्रोपिंग कर रहे हैं देखो मेरा शुरू से ज्यादा लगाव जो है मेरा हल्टी कल्चर में बहुत श बहुत सारे निम्बू के बगीचे और लिम्बू मतलब यह हर साल नया भी लगता है पुराने भी निकलते हैं तो उस हिसाब से आपको निम्बू का में शुरू से लेके आखरी तक इसमें क्या-क्या दिक्कत आती हो कब लगाना चाहिए क्या होना चाहिए क्टिंग कब करन चाहिए इन चीजों का आपको में थोड़ा सविस्तर इस वीडियो में आपको जानकारी देता हो जैसे यह कितने मन्थक होगा यह अभी हमने जून में प्लांटेशन करा हुआ है तो जून से लेके अभी यह समझ लो अपना भी फरवरी चल रहा है तो यह अभी यह समझ लो आपको हमेशा पौदे की सपई रखना है और उसके बाद जो ब्रांच उपर फेल रही है उसको ज्यादा कटिंग नहीं करना आपको खाली नीचे की साफ सपई में इसमें माइना रखती है इसका जो में बगीचा है वो बड़ा बगीचा जो है अपना वहां भी है वो नार् पूराने बगीचे में पोच चुके है तो थोड़ा इसके डिटेल में बताइए घब स्टार्ट किया तो और कितने टाइम हो चुका है अभी देखो इस बगीचे को वेसे नार्मली यह मतलब शुरू से लेके अभी तक पकड़े तो यह आठ से नौ साल का बगीचा है और इ रहे बगीचे को किते समझ रखना और किते समझ चलाना यह बहुत चीज वाथा किसान के उपर डिपेंड करती कि उसका मैंटेनेस क्या बोलता है और उसके अंदर वो काम क्या कर रहा है इन चीजों पर ही बगीचा मतलब खुब शूरुती भी रहता है मेनेजमेंट मेनेजमेंट सबसे मेन चीज माइना रखता है और रही बात इसका मतलब जो क्राप की है तो यह अभी तक हमको अच्छी खासी इल्ड में चल रहा है जैसे कि me legallı management वाइनी में कौन से साउदानी शाही है? सब्सेर पहले बॉलिस प्रेमक बैटिओना की बॉलित बज़ा होती है मीं पूरिंग प्रपक्राइब को इसे उसके तोलिक्ने ब 2 संच जों न 이야기ना को इसंद कंड़ागों करें में संघन dato सब्सक्राइब करना पड़ेता हैं थिंदी यह दिन के अंत्र में इस प्लावरिंग थे अन्तरी गणास है नोग तब उसे पर बार में दोह familiarity चाहिए कि बरसाट में अभी हमारे बगीचे में आपको दूलने से भी केंकर जादा नहीं मिलेगा यह जो हमारे जो संजय बढ़िए यह नार्मली इस चीज को काफी समझते भी है और प्राफली प्रैक्टिकली ज्यादा देखते हैं मतलब प्राफली उनका बगीचों पर ध् जमीन से थोड़ा स्पाइटर स्पोरा सरकास्पोरा का अटेक बढ़ता है तो इससे क्या होता है कि यह पत्ते पर डब्ब्ब आने लग जाते शुरुवाती पेली आवस्ता में तो उसके बाद क्या होता है कि यह लग पे जहीं किने इसे गठाने डिखने लग जाती है और डगाल जो ह snail किने दिरे-दिरे सूकर चली जाते है मतलब डेगो हे मंको इस टैप से मटब यह जो चीजे होती है यह इसका मेन-कैंकर का है मतलब यह जह चीज दिख रही है यह निम्बू की सबसी बड़ी बिमारी है मतलब केंकर इसी को निम्बू का केंसर बोल सकते हैं तो यह धब्बे लग जाते आगे जो भी किरिया जो रूख जाता है यह डगाले सुकते चली जाती दीरे दीरे यह पवदा डाउन होते जाता इसी चीज को आपको समझना हो और उस पर द्यान ज्यादा रखना की सबसी मेन बिमारी थाली एक आज की कि आपकर कर और यह निम्गाल से मतलल पट्टे पर आता है और बत्ते प्ड़पी जाता है अं तो श्क्रमार्केट में भी दिखता निया तो यह पकर चली मास कर तो यह पेकना पड़ता है और यह पर पर दो मेने बाद इसका वापत करना परता है हर 45 दिन में आपको केंकर काम होता है और इसकी जर से भी हमको इस्टन कापर डालना परता है जिससे क्या होता है निच्छे जो बारीस में जो फंगर क्यों बारीस में दो बारीस में करते हैं जिसको बोलते हैं बोलडो पेश्ट मतलब नीचे पुताई के लिए होता है उसी में बोलडो पेश्ट जैसे अब यदि के लिए आपने टियार करते हैं उसे में वापस आप 100-200 लिटर पानी में उसको उपर इसप्रे में ले सकते हैं अभी इसके बाद इसके बादल की उतना तो नहीं करना मतलब ज्यादा करके निम्बू में आप जितना नियुक्या सब्सक्राइब आती है बजार में उभी यूज़ कर सकते हो उसके बाद जो है यह आप यह मार्श आफ्रेल में हमको बजार में आजाए तो उसे हमको अंधनी अच्छी होती है देखिया जिस तरह लगा है इसमें नहीं हो और बागी परागी करन भी चलता रहे हमेशा इसमें म में रहेता हैं चैसेता है क्या हुआ जहका है इसका मां से अपने दिजमार जेसे की यह जो अपने अपने रहिए इस चाहलाय जो मखिया और इनकी कुछ पी पावलम रहते यह कुछ नहीं पता मदु मक्ही का रोल हल्टी कल्चर में सबसे में माना जाता है क्योंकि क्या होता है कि हाल्टी कल्चर में मेल फिमेल ये दोनों चीजे एक साथ आती है तो क्या होता है कि जब से वह मेल फिमेल क्रासिंग नहीं होगी तब तक उस चीज का उसमें परागी भवन नहीं होता है तो तो उस हिसाब से उसको आपको टीटमेंट भी करना पुड़ागा और उसके बाद रही बाद जैसे माल लग गया तो आपको जमीन की जो फर्टिकेशन वगरा जो नुट्रिन मैनेजमेंट जो है इन चीजों को भी आपको खास तोर पे ध्यान देना पुड़ेगा रही बाद मैनेजमेंट की पानी के लिए भी आपको इसमें जित्ते पोदे की केनोपी है मतलब पूरा पोदे का जित्ता बड़ा डेरा है उत्ता बड़ा उसके नीचे उसका थाला भी मिलना चाहिए यह जैसे आप पूरा देख लो हमारा थाला डाइरेक्ट एक दूसरे से मिला हुआ पहर जा है और बड़ी गाठ मातलब यहिसे चोटी गाठ बन जाए तो इसके बाद आपको ऐन चीजहों का तू ना है कि उसमें बुताई करना है कि उसको मित्ती को पल्टी करना है इंच उचिजों पर आपको थटोड़ा ध्यान देना पड़ादा गा इस में भुमिका है आपने दो भी फसल के लिए बहुत जरूरी है और बाकी राग गोबर खाट तो गोबर खाट तो गोबर का हर साल में एक वोदे को बीस किलो देना है उसके बाद माइक्रोनुटन देते हैं मेगनेशियम देते हैं सलपर देते हैं अमोनियम सलपेट देते हैं यह हम तप़े को देना चलू करते पांनी का विशेज धाना करता है क्योंकि पानी छे में ने लिमम बंद रहते हैं में चलता कर दतें आओ कभ चलाना है और हो अदर ठाखने पंच यह है इसने का बतायक है तो पानी है जम कर दृफ सिस्टम बहुत होतह हैं पर इसमें अपको में दिकने र क्या होता है कि पौदा जब नया फूल उठाता है या फ्लावरिंग उठाता है उसके पहले जमीन का जो भी मतलब कल नम तो भी अपनको काम करना गोबर खात देना यह जो भी चीजे देना है तो उस समय कटिंग करके उन चीजों को डाला जाता है फिर वापस उसके थाले जो जो पानी की मात्रा चाहिए तो उस हिसाब से थोड़ा फड़े फ्लड एरिकेशन में बगीचे को और ज्यादा अच्छे तरीके से अब इसको एक खोरा दिया आप इसके वाद जो हम डिब हैं मारे पास इसको अपर जाले हैं में कोई काम नहीं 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 तो पानी चला करेंगा जो जो अब आगा जाएगा जब दूब तेज रही तो फ्लड आजाएगा जब कम देना है पानी तो डिप चलू कर देते हैं दोनों बवस्ता हैं हर जएसे कि यह जो बगीचा लगाएं कुछ ऐसा सीजन है कि इस सीजन में इतनी क्रोब एक साल में कितनी क्रोब ले सकते हैं वह बता दीजे थोड़ा सीजन वाइस देखो नार्मली क्या होता है लिम्बो साल बर चलता है और साल बर फ्लावरिंग भी देता है पर क्या होता है कि आप उनको फल बजार में कब बेशना है और कब उसके रेट जादा आता है तो उसके लिए अपन को कि तैयारी उसी समय करना पड़ती है तो क्या होता है कि जैसे बगीचा आप उनको सबसे ज्यादा लिम्बू की जरुवत कपड़ती गर्मी में और सबसे ज्यादा रेट भी कब रहता है उसका गर्मी में मतलब मार्च के बाद से लेके माई-जून तक मतलब इसका रेट हमे करके जो भी अपन इसमें क्या होता है ट्रेस के लिए दो इस्प्रे करते हैं इस्टन का पर चुना मतलब बोरोडो अपन इसको बोल सकते बोरोडो तयार करके आप इसके दो इस प्रे कंटिनू दर दर दिन के अंतर में करें फिर उसके बाद पुराने पत्ते जो भी पौदे पे रहते हैं वह लिफ डापिंग होती है मतलब आप इसको लिफ ड्रापिंग बोलती है मतल pirate यfire गिरना बहुत जरूरी है जित्य पत्ते आपकी अ ड्रेख में इत्ति माथ्रा में आपके अप्रावरींगी मातरा बढ़ेगी तो वही चीज आपको हमेशा हर साल करना है तो यह कटें हर बार कननी पड़ते हैं? यह कार बार होती है, क्या होता है? दिश्याय पे हर बार पौदा नीचे जमीन पर आता है ठंधर कनि तो इस परपस में आपको इस जगों को हमेशा कुभला करना है क्योंकि निम्बू बहार कहां स लाओगा ओक तो जैसे जमीन से कितनी हाई नार्मली सब्सक्राऊ चाहिए है भिखने नेयों मेipping chapter सपाई में रखना है जैसे कि यह तो सब हो गया मुझे अभी तक इसकी किसम नहीं पता कौन सी किसम अभी अपने निमाड में वेसे सबसे ज्यादा लगता है सर्वती है ना और एक कागजी पतलब निमाड में कागजी लगता है महरास्टे में सर्वती बोलते है उसको पतलब निमाड में उसको कागजी बोल रखा है है वरेटी लग बग दोनों का सेमने स्ट्रक्चर है और अभी फिलाल में थोड़ा केंकर का समस्या बनने की वज़े से थोड़ा लोगों ने भी बाला जी पे ध्यान बढ़ाया हुआ तो यह दो रेटी निमाड में कागजी और बाल सारे सरकारी अनुदान भी मिलते हो निमबू में क्या होता है कि बहुत ज्यादा बजट लगता ता इसा नहीं सुरू में क्या होता इसका maintenance संभालना बहुत बढ़ा है क्योंकि क्या हता निमू का पवधा तो निमाड तो बीस-पच्चीस रूपे में अच्छा पवधा आप दिखिते उसकी है तो आकरिम उने उखड़ा। तो पानी का इसको बगी चा तयार से लिए यहीं कि इसमें तीन अपान फसल ले सकते हैं उनके बाद बगीचे के हिसाब से लेना पड़ेगे तीन साल पनी तीन साल बाद हिसाब से ले लो आपस नौमबर में ही पानी बशाथ के इसमें पानी बगीचे रूटेशन के हिसाफ सो इसकारण जो कुछ लोग नहीं ले ले पाते हैं, इसा कही लोगों समझ से आती है। क्योंकि क्या होता है practical knowledge मतलब जो चीज अपने जमीन करती है जब से बड़ा रोल ही जमीन का ids- cannabis डिन में लगना चाहिए यह उस चीज को आपको पहलेच आपड़ा उसलिए मैं पहले चлित ऑप्राल के अंदर पान को मेल में अपना देना पड़ेगा अब आप कम लगेगा, तो यह नहीं है इसा कुछ होता है यह अट रिखन के से बागवाम तो जैसे कि आपने ये खुद वाया है तो इसका रीजन क्या है तो अक्सीजन निचे तक जाना चाहिए इसका रीजन सही पुछा आपने यह जो कि के यह जैद दिन यहाई है ऊब युद आप देल नियू जो अब तो उसका है जाएंज तो यह क्या होगा is, вес थे क्या हДख और यह पहिंन और बड़ेन को बोलते ओया जाना तो यह को आपका माल लग जाए है इंदर पानी देते हैं इस चीज को पत्ते को इंदर करवाना है और मतलब उसको एयर सर्कूलेशन देना क्या होता है कि इसमें थोड़ी नार्मली धमजलो 10-15-20 परसेंट जड़ कटिंग होती है तो क्या होता है पौधा एयर लेने लग जाता और एक जड़ कटती है तो उसमें से 10 नहीं जड़ बाद में आती है तो वह जब 10 जड़ नहीं आए सब्सक्राइब हो है कि जैसे की यह तो कोफ से ड़लेटेट्व हो गई जैसे कि मैंना देखा कि निम्बू में यह पर्यू इसके साथ अन्य जो फसल हर्टी टेक्चर उसमें कुछ ऐसी परिते के अलग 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 कराभ का सिस्टम में अलग हो जाता मतलब जैसे अब इन में क्या होता है कि इन में नार्मली जो शुरुवात में जब तक आपका माल लग रहा है तो उसको तब तक मतलब आपका इस प्रेश सेडूल और आपका फर्टीकेशन सेडूल यह दो चीजे आपको प्रपरली मतलब एक तोर पर आपको कहिना कि उसको द्यान देना पड़ था पोड़ा इसे करता है लेड़ से करता है यह लेप सुरक्षित रहेगी तो सब्सक्राइब आपको मार्केटिंग के हिसाफ से मेरा क्या है कि मैं जादा करके मेरा गाइड का काम है और आप जो भी है डिक्त कई तो दोनों में तिकत नहीं होता कि किसान के पास क्या होता कि लोड़ ज़्यादा होता उस्चीज को क्या कricky आदे वगीचे किसी व्यापारी को भी देता है रल utilise में धाथ साथ में वागने आप विजय चले अब यहां क्या होता है कि इधर पास में सबसे बड़ा मार्केट है इंदोर भई आपको उस बारे में सविस्तर जानकारी देदें हैं और उसके लिए जर्मी में तूर के हमको करवेट लगा किसको पकाना पड़ता है और फिर इंदोर तो अच्छे दा मिल जाते हैं अभी आज सबसे बड़ी बात एक बता हुए खरगोन डिश्टीक में और बढ़वानी डिश्टीक में मतलब में जो दिले आज से निकम से कम में 12 साल 14 साल से घुम रहूं वाकि फिर भी मतलब जो मेरी देखरेक में है और मेरी जो नजर में है कि अभी सबसे बड़ा हब आपको जो मिलेगा हल्टी कल्चर का तो आपको क आम, केला, सिताफल हो, पपीता हो, हर हल्टी कल्चर क्राप में अभी किसानों ने इधर रूची बहुत ज्यादा दिखाई है, और हल्टी कल्चर मतलब मेन हब मानने जाने वाला अब ये कसराव तेसिल हो गया है, जैसे कि ये तो हो गई, मार्केटिंग से रिलेटे, आप थो हमेशा अब यह वां ही जमीन आपको थोड़ी मेशा बढ़ा के रखना बहुत इसमें क्या होता है, जमीन का जो मेन दारह रहता है, जित्ती बहरी जमीन हो उत्ती थोड़ी district आप जादा रखे जित्ती हल्की मेडियम जमीन हो उत्ती मतलब फिर भी दो लाइन की कम नहीं होना और बीच से उपर भी नहीं जाए मतलब 18-16 से लेकि बीच के बीच में आप इसको रख सकते हैं प्लान संग्य काम होती है फिर आपनी को पर एकर में आमदनी कम होने लग जाती है उसके लिए थोड़ा सा इसको क्या है कि बुरी बनाए रखने के लिए काटी नहीं हर साल इसकी करना परती है जब चारों तरफ से इसको हवा के लिए जगा बनाए और अपने को निकलने के लि पूरा अभी दो मेने में पूरा अंदर घुषने की जगह नहीं जाएगी इसको हर साल करना ही पड़ेगी इसमें सबसे बड़ा काम है कि इसमें तो बोड़ो पेष्ट का इस्प्रे एक दिंचिंग और दूसरा ऐसी कटिंग पुताई होती है यह पुताई जब होना मही आ गया 15-20 मही आ गया तो उसके बाद आपको बोड़ो पेष्टे की बकाईदा क्लोरों के साथ में या फिर नुवान के साथ में बकाईदा आपको उसकी पूरी दो फिट दाई फिट तक की जो भी उसका स्टम्प रिता है वह तक आपको हर साल बकाईदा टाइम से बना लो बाकी का पूरा थाले में बना लो चार मेने के अंतराल में चार लिटर पानी यह से में डालने का कारण यह होता है लिंबु क्या होता है कि 5-6 साल बात कभी कदार गोड़ बेटने लग जाते तो वह गोड़ बेठे नहीं और अपने पूदे सुरक्षीत रहे बाद बर्साद में ज्यादा पानी हो जाए तो भोजन रोखे निए उसकी जड़ सड़े नि उसी चीज के लिए अप उनको वह टीटमें आपको करना है तो कि अब हमरे बास एक चोईस साल का बखीचा है जिसको चोईस वर्स हो गए है यह इसको अभी 10 साल हुए अभी आप देख जैसे कि इसमें जो सोईल रहती हो कौन सी बेशना रहती है देखो लिंबो के लिए और हल्ती कल्चर के लिए आपको कभी भी लेना हो तो नार्मली जीज जमीन में नार्मली 40 परसेंट तक भी मतलब कंकर हो या रेती हो या जो भी चीज मिले वह जमीन सबसे ज्यादा सुट जल्दी आ जाना साइज बन जाना इन चीजों में आप उनको बेनिफिट सबसे ज्यादा मिलता है और रही बात पाउदे की लाइप भी उस बगी चो में मतलब वह हलकी मेडियम जो लाल तामबर की जमीने रहती है वह लाइप भी हमेसा ज्यादा मिलती है और क्या होता है ब करता है जागा के जमीन होना चीज एम जागा कैने मिडियम जो अपन बोलते कि पानी पकड़ की रखे और पानी की निकास भी क्लार्श यह उख में बस बस दो सर इसके साथ और कुछ आप बताना चाहते हैं जहां को देखो क्या है कि समस्या तो बहुत है अब समस्या का अप कि आप प्रैक्टिकल सब्सक्राइब दो अंतर होते हैं पर आप उनको क्या है कि कोई बता रहा है तो उस चीज को आप को अले समझ लो और उसका टाइमिंग मेनेजमेंट जेखो हमने बता दिया और आप ने उस टाइमिंग पर उस चीज को फालो नहीं कर रहा तो नुकसान क् कि पर उस चीज को टाइमिंग मेनेजमें अपको कभी सक्सेस होना है तो आपका सबसे पहले टाइमिंग मेनेजमेंट को सीखना जरूरी कि सबसे बड़ी बात यह है कि मोसम अठकल का मोसम तो तो मोसम के उपर सारा खेल माइना रहा है और वहीं समझें लिए आपको एक सजेशन चाहिए कोई भी अच्छा परामस्वादा मिल जाए जो जो किसान बहुत समय से बागवानी कर रहा है यह इसको ना ले जे उससे सब्स तो यहीं तक था जैसे कि नंद कुमार जी ने पूरी डिटेल बताई है और साथ में यदि आपको कुछ और डिटेल चाहिए तो कमेंट कर सकते हैं और यदि आसपास के किसानों तो उनसे जो सजेशन भी कुछ ले सकते हैं और इस एजेंसी का नाम है सिद्धी विनायक एग जदे दो सकते हैं भी दूआ में तो झावे दो घजتهब दो बताई हैं सिद्धी आपको कि विड़रे विदारे रडिताह चीवड़की तो यी जदोड़की आवड़की विद्धी रडमी तो ये तो पूंद